Hello everyone, welcome to my YouTube channel. आप सभी का स्वागत है हमारे आज के इस वीडियो में। और फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग एक तो RTI का रिप्लाई देखने वाले हैं। एक पर्टिकुलर जोन से RTI का रिप्लाई आया है और डीवी में कितने स्टूडेंट किस कैटेगरी से, यानी कि आ, जैसे आपका नॉर्मल या फिर जो पीडब्ल्यूबीडी है या सीसीए वाले, कितने कैंडिडेट एबसेंट रहे हैं डीवी में, उसके रिगार्डिंग ऑफिशियल RTI Reply मैं आपको दिखाऊंगा। साथ ही हम लोग बात करेंगे कि इस जोन में तीन पैनल आने के बाद अभी कितनी सीट्स वैकेंट है, कंप्लीट कैलकुलेशन आपको दिखाऊंगा और अभी आगे कितने पैनल आ सकते हैं और कितनी पोस्ट पे आपका सेकंड डीवी कंडक्ट हो सकता है। तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगी। और जिस जोन के बारे में आपको बताने वाला हूं वो है सेंट्रल railway मुंबई। तो अगर आप बाकी जोन से भी बिलोंग करते हैं तो आप इस वीडियो को देख सकते हैं, आपको समझ में आ जाएगा कि लगभग जो है एवरेज कितना कट ऑफ डाउन हो सकता है बाकी जोन में भी। बाकी जो है इसके बाद मैं अदर जोन्स के भी वीडियो बनाऊंगा और इस वीडियो में हम सेंट्रल railway की बात कर लेते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके आप बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए। तो सबसे पहले मैं आपको RTI का रिप्लाई दिखा देता हूं, जो RTI का रिप्लाई सेंट्रल railway की तरफ से आया है। आप लोग देख सकते हैं 21/4/2023 की डेट में यहाँ पे ये रिप्लाई जो है वो मिला है और 2/4/2023 की डेट में ये RTI लगाई गई थी। बेसिकली इस RTI में यही पूछा गया था कि कितने स्टूडेंट डीवी वगैरह में एब्सेंट रहे हैं और साथ ही यहाँ पे पूछा गया था सेकंड डीवी के रिगार्डिंग। ठीक है, तो मैं आपको एक बार ये RTI पूरी समझा देता हूँ। सबसे पहले इन्होंने बताया है कि जो पीडब्ल्यूबीडी के हैं टोटल 17 स्टूडेंट एब्सेंट रहे हैं डीवी में। वहीं अगर बात करते हैं सीसीए कैंडिडेट की तो टोटल 31 कैंडिडेट एब्सेंट रहे हैं सीसीए के डीवी में। अगर बात करें नॉन पीडब्ल्यूबीडी एंड नॉन सीसीए यानी कि नॉर्मल कैंडिडेट तो 135 कैंडिडेट एब्सेंट रहे हैं डीवी में। उसके अलावा आगे यहाँ पे जो है ये पूछा गया था कि सेकंड डीवी वगैरह कब तक होगा, तो इन्होंने रिप्लाई किया है candidate below in marks will be called for second DV against absent and not eligible candidate of first DV from all the communities and it will be notified on website. यानी कि देखो इन्होंने बोला कि भाई जितने भी स्टूडेंट यहाँ पे एब्सेंट रहेंगे या not eligible होंगे, यानी कि जो डीवी में रिजेक्ट होंगे उनके रेस्पेक्ट में यहाँ पे जो है कट ऑफ को डाउन करके सेकंड डीवी कराया जाएगा। अब चलिए मैं आपको पूरी कैलकुलेशन भी एक बार बता देता हूँ कि कितने यहाँ पे जो सीट्स है वैकेंट है और कितनी सीट्स पर जो है सेकंड डीवी आपका कंडक्ट हो सकता है। तो देखिए अगर हम लोग बात करते हैं सेंट्रल railway की तो सबसे पहले यहाँ से जो पैनल 1 आया था वो यहाँ पे आया था आपका 1531 कैंडिडेट का। ठीक है, अभी आपको कंप्लीट भी पता लगेगा। उसके बाद यहाँ से पैनल 2 जारी हुआ और पैनल 2 में यहाँ पे शामिल किए गए 216 कैंडिडेट। उसके बाद जो है सेंट्रल railway से पैनल 3 भी आ चुका, आप लोगों को पता होगा, जिसमें तीन हज़ार छः सौ, आ, सॉरी, तीन, आ, छः हज़ार तीन सौ चौबीस, ठीक है, छः हज़ार तीन सौ चौबीस स्टूडेंट को शामिल किया गया था। और इन सभी को जब हम ऐड कर देते हैं तो ये हमारा हो जाएगा छः चार दस ग्यारह एक, ये हो जाएगा इधर सात और ये ज़ीरो और ये एट।
यानी कि टोटल अभी यहाँ पे 8071 स्टूडेंट का पैनल जो है वो सेंट्रल railway मुंबई की तरफ से आ चुका है। अगर मैं बात करूं टोटल वैकेंसी की, तो टोटल वैकेंसी है यहाँ पे 9345, ठीक है। अगर 9345 से हम 8071 को माइनस कर देते हैं, वैसे तो आपको पता होगा डीवी में कुछ कम ही स्टूडेंट बुलाए गए थे, लेकिन फिर भी मैं टोटल के रिस्पेक्ट में आपको बता रहा हूं, तो 1274 यहाँ से निकल के आता है, यानी कि अभी भी 1274 सीट ऐसी है जिन पे अलॉटमेंट नहीं हुआ है, यानी कि कोई पैनल नहीं आया है। अब यहाँ से आप लोग मान सकते हैं कि कुछ पीडब्ल्यूबीडी की जो सीट्स हैं वो वैकेंट जाती हैं, वो किसी को नहीं मिलती हैं, तो वो यहाँ से लेस हो जाएंगी। अगर हम यहाँ पे मोटा-मोटा भी देखें तो 1000 प्लस स्टूडेंट बड़े आराम से यहाँ पे अभी भी, मतलब आप कह सकते हैं कि कुछ पेंडिंग में है डीवी के कारण, कुछ मेडिकल के कारण पेंडिंग में होंगे, तो 1000 प्लस सीट्स तो यहाँ से बिल्कुल कंफर्म है। अब ठीक है, इसके बाद अगर बात करें यहाँ से क्या और पैनल आ सकता है, तो मेरे अकॉर्डिंग यहाँ से एक पैनल आपका और आ सकता है जिसमें बाकी के स्टूडेंट को इंक्लूड किया जा सकता है। उसके बाद यहाँ से वैकेंट सीट का डाटा निकल जाएगा। अब देखो, साउथ ईस्ट सेंट्रल railway बिलासपुर में आप लोगों ने देखा कि वहां पे सेकंड डीवी के लिए कट ऑफ जारी किया गया और वहां पे 2.9 समथिंग मार्क्स यूआर में कम हुए हैं, ठीक है, जबकि वहां पे वैकेंसी ज्यादा नहीं थी, 1664 टोटल वैकेंसी थी और ज्यादा सीट्स भी वैकेंट नहीं थी। अब अगर उससे हम लोग इसको कंपेयर करें तो सेंट्रल railway में वैकेंसीज भी बहुत ज़्यादा हैं, 9345 हैं, और जो वैकेंट सीट्स हैं वो भी यहाँ पे बहुत ज़्यादा बनेगी। तो यहाँ पे पॉसिबिलिटी ज़्यादा बनती है कि अगर उस जोन में ही 2.9 तक कम हो गया यूआर में, तो यहाँ पे भी लगभग 2 से 3 नंबर तक यूआर का कम हो सकता है। अब मैं सिर्फ यूआर की बात इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि जनरली देखा गया है ओबीसी और एससी कैटेगरी में ज़्यादा कट ऑफ लो नहीं होता है, या तो यूआर में ज़्यादा लो होता है या फिर एसटी कैटेगरी में लो होता है। ऐसा 2018 में भी अगर आप देखेंगे तो यही देखने को मिलेगा, ठीक है। तो एसटी कैटेगरी और जो यूआर कैटेगरी है वहां पे अच्छा खासा मार्जिन आपको देखने को मिल सकता है। बाकी ओबीसी और एससी कैटेगरी वालों का पॉइंट्स में यहाँ पर ये चीजें चलने वाली है, ठीक है। तो मैंने आपको कंप्लीट कैलकुलेशन बता दी है, मैंने आपको यहाँ पे आरटीआई का रिप्लाई भी दिखा दिया है कि कितने स्टूडेंट जो है एब्सेंट रहे हैं। उसके अलावा यहाँ से पैनल और भी आएगा, ये बात भी कंफर्म है, और सेकंड डीवी में यहाँ पे कट ऑफ लो होने के चांसेस भी काफी ज्यादा हैं। तो सारी इन्फॉर्मेशन मैंने आपको दे दी है सेंट्रल railway मुंबई के रिगार्डिंग। नेक्स्ट आपके जोन की इन्फॉर्मेशन चाहते हैं मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं, नेक्स्ट वीडियो में उसी पे बना दूंगा। बाकी चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें।